हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको Diabetes के वजह से आंखों के पर्दे पर जो damage होता है उसके बारे में कुछ बताऊंगा। तो हमारे आँख में एक पर्दा होता है जिसको retina कहते हैं। तो समझिए ये हमारा आँख है, आँख का पर्दा पीछे साइड पे रहता है, उसको retina बोलते हैं। वहाँ से जो सेंसेशंस ये ऑप्टिक नर्व कैरी करती है उसके वजह से हमको दिखाई देता है। सो जो भी लाइट पड़ता है retina पे पड़ता है। सिंपल भाषा में कहा जाए तो ये जैसे आप एक थिएटर में पिक्चर देखने को जाते हैं तो पर्दे पर जब लाइट पड़ता है तो आपको पर्दा दिखाई देता है। अब इमेजिन कीजिए ये पर्दा जो आप स्क्रीन है इस पर आप पिक्चर देख रहे हैं, अगर इसमें छोटे छोटे खड्डे हो गए तो क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, आपको पिक्चर वैसे की वैसे दिखेगी। लेकिन अगर मल्टीपल डैमेजेस एक ही पर्टिकुलर एरिया में अगर होने लगे तो क्या होगा? वो पर्दा वहाँ पर फटे जैसा हो जाएगा और आपको वो एरिया परफेक्टली दिखेगा नहीं, तो vision डिस्टर्बेंस होगा। समझे, कुछ ऐसा ही होता है Retinopathy में। तो retina में दो प्रकार के damage हो सकते हैं। एक है Retinopathy जो Diabetes की वजह से होता है, और दूसरा है मैक्यूलर एडिमा। इसको Diabetic मैक्यूलर एडिमा बोलते हैं। पहले मैं आपको सिंपल बता दूंगा मैक्यूलर एडिमा क्या होता है। मैक्यूलर एडिमा में सूजन आती है retina पे, और सूजन आने की वजह से वो दिखने में विजुअल डिस्टर्बेंसेस वगैरह हो सकते हैं। तो ये काफ़ी कॉमन है। इसको प्रिवेंट करने के लिए Diabetes को अच्छे से अच्छा कंट्रोल करना चाहिए, टाइट कंट्रोल करना चाहिए, और कभी कभी उसके लिए कुछ इंजेक्शंस, एंटी VEGF injections वगैरह देने पड़ते हैं और ऐसे उसको हैंडल किया जाता है। अभी Retinopathy के बारे में डिस्कस करेंगे। Retinopathy होती है माइल्ड, नॉन प्रोलिफरेटिव बोल सकते हैं, मॉडरेट स्टेज में हो सकती है, या सीवियर NPDR हो सकता है, या फिर proliferative diabetic retinopathy. So basically दो मुख्य प्रकार की होती है, नॉन प्रोलिफरेटिव और प्रोलिफरेटिव। नॉन प्रोलिफरेटिव में तीन प्रकार की Retinopathy होती है, माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर। अभी माइल्ड Retinopathy में जस्ट पर्दे में थोड़े से blood vessels में डैमेजेस होने लगते हैं, और ये blood vessels में समझो ये blood vessels है, तो ये blood vessels में ऐसे छोटे छोटे बलून्स जैसे माइक्रो एन्यूरिज्म आने लगते हैं, लेकिन ये फूटते नहीं है, फूटे हुए नहीं है। जब ये फूटेंगे तब इसमें से blood बाहर आता है और वो retina में damage कर सकता है। और धीरे धीरे इसके वजह से क्या होता है, ये रेटिनल आर्टरीज वगैरह छोटी छोटी वेसल्स हैं वो ब्लॉक होने के वजह से उस एरिया में blood सप्लाई कम हो जाता है और वो एरिया धीरे धीरे वो सफ़र होने लगता है और vision सफ़र होता है। तो इस प्रकार से patient mild non proliferative diabetic retinopathy से मॉडरेट और मॉडरेट टू सीवियर severe non proliferative retinopathy तक प्रोग्रेस कर सकता है। उसका अगला स्टेज है प्रोलिफरेटिव Retinopathy. सो ये एक बहुत ही डेंजरस कंडीशन है। Diabetic Retinopathy ये दुनिया में preventable blindness among adults का नंबर 1 कारण है, number 1 cause. Obviously the first being cataract. Cataract सबसे कॉमन कॉज है ब्लाइंडनेस का, but this the most common cause of preventable blindness is retinopathy. इसको प्रिवेंट करने के लिए क्या करना चाहिए? Prevention, control diabetes very aggressively, detect diabetic retinopathy in the early stage, control blood pressure very aggressively. Blood pressure की वजह से भी Retinopathy हो सकती है, उसको Diabetic Retinopathy नहीं कहते, लेकिन वो हाइपरटेंसिव Retinopathy होती है। और अगर हो गया है तो अर्ली से अर्ली ट्रीटमेंट लीजिए, और उसमें कभी आपको लेज़र करना पड़ सकता है, एंटी VEGF injections वगैरह देने पड़ सकते हैं। इसके वजह से वो damage लिमिटेड रहेगा और ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं करेगा। अदरवाइज जब ये वेसल्स बर्स्ट होते हैं तो अंदर विट्रियस हीमरेज नाम का एक कॉम्प्लिकेशंस हो सकता है, जिसकी वजह से आंखों में blood आ जाएगा और कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, retina में Diabetes की वजह से damage हो सकते हैं और ये विशिष्ट अलग अलग प्रकार के damage हो सकते हैं और उनसे कैसे बचा जा सकता है। So this is all about diabetes and diabetic retinopathy.